दोस्तों नमस्कार, मैं हूं जय और आप देख रहे हैं jays the news. Mansukh Hiren murder case और एंटीलिया केस में एनआईए के द्वारा गिरफ्तार किए गए sachin vaze को लेकर एक बड़ी अपडेट आ रही है। जैसा कि आप सबको पता है कि sachin vaze पिछले कुछ टाइम से लगातार मुंबई पुलिस की कस्टडी में था, मुंबई क्राइम ब्रांच की, और मुंबई क्राइम ब्रांच की जो टीम है वो लगातार जो है sachin vaze से पूछताछ कर रहे थे। लेकिन आज जो है sachin vaze की कस्टडी खत्म हो रही थी, जिसके बाद आज sachin vaze को कोर्ट में पेश किया गया और कोर्ट ने आज जो है sachin vaze की कस्टडी खत्म करके उसको जो है चौदह दिन की जुडिशियल कस्टडी में भेज दिया है। आपको बता दूं कि anil deshmukh के बारे में मैंने पिछले ही वीडियो में बताया कि anil deshmukh की भी जुडिशियल कस्टडी में, anil deshmukh को भी जुडिशियल कस्टडी में भेज दिया गया है, उनको भी चौदह दिन की जुडिशियल कस्टडी में भेजा गया है। लेकिन सबसे बड़ी बात कि यहाँ पर anil deshmukh और जो sachin vaze है, दो के दोनों लोगों को चौदह दिन की जुडिशियल कस्टडी में भेजा गया है। लेकिन अगर बात की जाए जेलों की तो दो के दोनों लोगों की जेल जो है वो डिफरेंट है। anil deshmukh जो हैं उनको आर्थर रोड जेल में भेजा गया है, वहीं जो sachin vaze हैं इनको जो है तलोजा जेल में शिफ्ट कर दिया गया है। दो के दोनों लोगों की जो मुलाकात की बात सामने आ रही थी वो जो है पॉसिबल होती नहीं दिखाई दे रही है। अगर बात की जाए ईडी की तो ईडी ने पूरी कोशिश की थी कि anil deshmukh और sachin vaze को आमने सामने बैठाकर उनसे पूछताछ किया जाए। एक याचिका भी दाखिल की गई थी कोर्ट में कि वो जो है sachin vaze की कस्टडी चाहते हैं, लेकिन कोर्ट ने उस टाइम उस याचिका को खारिज कर दिया था। अब देखते हैं कि आने वाले टाइम पे क्या ईडी की टीम के द्वारा फिर से sachin vaze और anil deshmukh की कस्टडी की डिमांड की जाती है या नहीं की जाती। लेकिन अभी दो के दोनों लोगों को जो है चौदह चौदह दिन की जुडिशियल कस्टडी में भेज दिया गया है, बस अलग-अलग जेल में इनको भेजा गया है। आपका क्या ओपिनियन है इस पर? आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें।